क्या कुछ हुआ है बीते सत्रों में, ये एकाएक जो चमक लौटी है बाजारों में किस कारण से है, इस पर बात करने के लिए मेरे सहयोगी दीपांशु इस वक्त मेरे साथ स्टूडियोज में जुड़ चुके हैं। दीप, गुड मॉर्निंग। कभी भी कमबैक होता है तो अच्छा लगता है, लेकिन फेड के मिनट्स में ऐसा क्या कल हो गया जो बाजार जोश में आ गए?
एब्सोल्युटली कुछ नया नहीं आया फेड के मिनट्स में, कुछ ऐसे उन्होंने सरप्राइजिंग नहीं कहा, कोई भी ऐसी चीज नहीं थी जिसकी वजह से बाजार रिएक्ट करता।
करेक्ट।
तो I think एक जो चीज दिख रही है नेहा, वॉलेटाइल तो है, कल भी हमने वॉलेटिलिटी देखी है, पर पिछले कुछ दिनों का अगर आप एक्शन समझें तो जो हजार हजार पॉइंट्स के स्विंग हमें इंट्राडे डाउ में दिखने दिख रहे थे वो अब कम होते हुए दिखे हैं। तो कल के सेशन में सिर्फ 500 अंकों की रेंज में कारोबार हुआ, उससे पहले वाले सेशन में हमने देखा कि करीब 600 साढ़े छह सौ अंकों की रेंज में कारोबार होते हुए दिखा, तो वो रेंज थोड़ी कम होती हुई दिख रही है। उतार चढ़ाव आपको फिर भी दिखा, सुस्त शुरुआत, फिर अच्छी रिकवरी, फिर गिरावट और एंड ऑफ द डे अच्छी रिकवरी के साथ बाजार बंद हुए। बट अच्छी बात यह है कि कल जब हमारे बाजार बंद हो रहे थे तो डाउ फ्यूचर्स थोड़ी नरमी दिखा रहे थे, Nasdaq फ्यूचर्स के परफॉर्मेंस पर भी थोड़े कंसर्न आ रहे थे, उसके मुकाबले डाउ करीब 200 अंक ऊपर बंद हुआ है। तो ये एक अच्छा संकेत जरूर बाजार को आते हुए दिखेगा और ऐसा कुछ नेगेटिव कल निकल कर नहीं आया जिस पर बाजार रिएक्ट करते। Fed Minutes के बारे में तो मैं आपको जरूर बताऊंगा, बट ऐसा कुछ सरप्राइजिंग नहीं आया जिसका बाजार पर रिएक्शन आते हुए आपको दिखता। IT shares का एक अच्छा रिबाउंड है और इससे हमने देखा कि बाजार का मूड माहौल डेफिनेटली सुधरते हुए दिखा है। तो Nasdaq करीब डेढ़ परसेंट ऊपर बंद हुआ है और ये एक की फैक्टर था जिसकी वजह से बाजार में स्ट्रेंथ दिखी। एस एंड पी 500 पर भी आपने अच्छी बढ़त आती हुई देखी है। इसके साथ ही 10 साल की बॉन्ड यील्ड थोड़ी और फिसली है, 2.7776% पर आ गई है, तो ये एक राहत का संकेत है जो 3.2 के पार गई थी। पिछले एक डेढ़ महीने से हमने देखा है कि बॉन्ड यील्ड का कूल ऑफ भी बाजार के सेंटिमेंट को सुधारते हुए आपको दिख रहा है। IT की रिकवरी के अलावा हमने देखा कि कंज्यूमर स्टॉक्स यहां पर अच्छा एक्शन था और ये एक बड़ा पेन पॉइंट रहा है। IT के बाद कंज्यूमर स्टॉक्स में हमने सबसे ज्यादा गिरावट देखी है जो पिछले हफ्ते वॉलमार्ट टारगेट के नतीजों के बाद आती हुई दिखी थी, तो वहां से एक रिकवरी के संकेत भी आपको आते हुए दिखे हैं। साथ ही रियल एस्टेट शेयर्स यहां पर भी खरीदारी थी और कल ही हमने देखा कि न्यू होम सेल्स डेटा जो था वो काफी निराशाजनक था, उसके बावजूद रियल्टी शेयर्स में अच्छा एक्शन आते हुए दिखा है। तो ओवरऑल बाजार का मूड माहौल इतना खराब नहीं था जितना हमने पूरे पिछले कुछ दिनों में देखा है और वो जो ट्रेड की रेंज है वो भी थोड़ी कम होती हुई दिख रही है। आज इनकी जो Q1 GDP है उसका दूसरा अनुमान यानी कि सेकंड एस्टिमेट जारी किया जाएगा, तो देखते हैं वहां पर क्या संकेत आपको आते हुए दिखते हैं। ऑफकोर्स Fed Minutes की आपने बात करी है तो ये भी एक बड़ा फैक्टर था जिस पर बाजार की नजर थी, बट लाइक I said कोई ऐसा नेगेटिव सरप्राइज नहीं आया था। ये अब मान के ही चल रहे हैं कि आने वाली कई पॉलिसीज तक आप आधे आधे परसेंट की दरों में बढ़ोतरी देखेंगे और फेड के मिनट्स में भी यही निकल कर आया है। तो next few policies definitely half a percent rate hike each policy में आपको आते हुए दिख सकता है। इसके साथ ही फेड के मेंबर्स ये भी कह रहे हैं कि जो स्टांस है वो अकोमोडेटिव से न्यूट्रल और फिर आगे न्यूट्रल से रेस्ट्रिक्टिव जाने की जरूरत पड़ सकती है, यानी कि थोड़ा और कमर कसनी पड़ सकती है अगर इन्फ्लेशन कंट्रोल में नहीं आया तो। तो ये उन्होंने एक संकेत जरूर दिया है क्योंकि कई मेंबर्स ने बढ़ते इन्फ्लेशन पर जताई है चिंता। वो कह रहे हैं कि वो होपफुल हैं कि इन्फ्लेशन को कंट्रोल में लाया जा सकता है, बट अगर सिचुएशन खराब हुई तो न्यूट्रल से रेस्ट्रिक्टिव भी करना पड़ सकता है पॉलिसी। और क्योंकि महंगाई पर आपने अब वॉर डिक्लेयर कर दिया है तो क्या इसका फाइनेंशियल स्टेबिलिटी पर असर पड़ सकता है, इस पर भी कुछ मेंबर्स ने सवाल उठाए हैं। तो ओवरऑल लाइक I said, कुछ ऐसा पॉजिटिव तो नहीं आया है, बट कुछ ऐसा नेगेटिव या अननोन भी नहीं आया इन मिनट से जिसकी वजह से बाजार इस पर रिएक्ट करते हैं। बट you never know, पिछली बार में हमने देखा था फेड पॉलिसी पर बाजार ने नहीं रिएक्ट किया और उसके अगले दिन बड़े रिएक्शंस आए थे, तो इस बार क्या होता है वो देखना पड़ेगा। बट हाँ, Fed Minutes कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल जरूर वहां से निकल कर आई हैं। यूरोप में अच्छा कारोबार था, आधा परसेंट ऊपर यूरोप के बाजार आपको दिखे। कमोडिटीज कल ज्यादातर रेंज में ही आपको ट्रेड करती हुई दिखी। DollarIndex में थोड़ा रिबाउंड आया 102 के स्तर से। इसके अलावा 114 के आसपास आपको कच्चा तेल ट्रेड करते हुए दिख रहा है। वहीं सोने और चांदी की बात करें, हल्का मूवमेंट है बट कुछ ज्यादा मूव वहां पर नहीं आया है। बट ऑफकोर्स जो गोल्ड गेन कर रहा था अब देखना पड़ेगा, क्योंकि डॉलर ने Fed Minutes के बाद कल रिबाउंड करा है, तो क्या उस पर इंपैक्ट आता ही नहीं। बट ओवरऑल अच्छे संकेत हैं, स्टेबल संकेत हैं और इसलिए आप देख रहे हैं एसजीएक्स निफ्टी भी इस समय सेंचुरी लगाते हुए दिख रहा है।
बिल्कुल, नॉन एग्री कमोडिटी स्पेस में तो ज्यादा एक्शन नहीं है दीप, लेकिन एग्री कमोडिटी बाजार, क्योंकि भारत ने यहाँ पर बहुत बड़े बड़े निर्णय लिए हैं और हम अंतर्राष्ट्रीय बाजार से भी कई प्रोड्यूसिंग नेशंस की तरफ से देख रहे हैं कि कुछ रिस्ट्रिक्टिव पॉलिसीज अब निकल के आ रही हैं महंगाई के मद्देनजर, तो उस पर ग्लोबल एग्री कमोडिटीज रिएक्ट कर रही हैं, उस पर हमारी नजर बनी रहेगी।
बिल्कुल।
बहरहाल शुक्रिया दीप आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और वो ग्लोबल अपडेट्स रखने के लिए।